हम आपको दिखा रहे हैं 1951 की कुछ ऐसी तस्वीरें जो Bollywood के ऑडिशन की सच्चाई बयां करती है।
और मूवी के लिए बुलाया था और आकर के मैंने इनको कॉम्प्रोमाइज के लिए बोला।
कंडीशन दी थी उसकी।
Yash ji, Subhash ji, Aishwarya ji, Rani ji, all this.
Casting couch, अगर आप एक एक्टर हो तो इस शब्द से आप जरूर वाकिफ होंगे। अगर आप एक एक्टर नहीं भी हो तो भी कभी ना कभी किसी ना किसी सेलिब्रिटी के मुंह से जरूर सुने होंगे कि मेरे साथ Casting Couch हुआ है, मैं Casting Couch फेस की हूं या मैंने फेस किया है। तो Casting Couch एक बहुत ही गंदी चीज होती है। और अगर मैं आपको बताऊं तो मैंने भी Casting Couch फेस किया है, उसकी स्टोरी आपको वीडियो में मैं बताऊंगा ही बताऊंगा। लेकिन उसी जगह उसी इंडस्ट्री में होती है जेन्युइन Casting, लेकिन उसके बारे में कोई बात नहीं करता। आज हम बात करेंगे Casting Couch और जेन्युइन Casting के बारे में कि आपको क्या चूज करना है, कि सफलता आपको किससे मिलेगी, Casting Couch से या जेन्युइन Casting से। आपको कौन सी सफलता चाहिए, ये जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
जानिए Bollywood और फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड हर एक बात, role, camera, action.
Casting couch हर इंडस्ट्री में होता है, लेकिन बदनाम सिर्फ और सिर्फ Bollywood इंडस्ट्री है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये बहुत ही ग्लैमरस इंडस्ट्री है और यहाँ पे पैसे भी बहुत हैं। वैसे पैसे तो हर इंडस्ट्री में है, लेकिन यहाँ कुछ ज्यादा ही है। लेकिन हम Bollywood इंडस्ट्री के Casting Couch से पहले और भी तमाम इंडस्ट्री के Casting Couch के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा सा।
इंडिया टुडे के एक सर्वे से पता चला कि 60% से ज़्यादा Casting Couch होता है, चाहे वो Bollywood इंडस्ट्री हो या फिर कोई अदर प्रोफेशनल इंडस्ट्री हो, जैसे हॉस्पिटल हो या IT sector हो।
जैसा कि आपने देखा कि Casting Couch हर एक इंडस्ट्री में होता है, लेकिन हम बात करेंगे Bollywood इंडस्ट्री से रिलेटेड कि इस इंडस्ट्री के जो टॉप पे बैठे हैं, जैसे डायरेक्टर हुए, प्रोड्यूसर हुए, Casting Director हुए, ये तो टॉप पे हैं, लेकिन जो छोटे लोग हैं ना, वो भी Casting Couch करते हैं। किसका करते हैं? जो छोटे शहर से एक्ट्रेस आती हैं या एक्टर्स होते हैं, उनके साथ भी Casting Couch होता है। और ये लोग डिमांड करते हैं कि अगर आप कॉम्प्रोमाइज करोगे तो आपको इस सीरियल या इस मूवी या वेब सीरीज में आपको ये रोल मिल जाएगा। तो इस तरीके से Casting Couch होता है Bollywood इंडस्ट्री में। और आज के इस वीडियो में मैं बहुत खुल के बात करूंगा कि जैसे जो बड़े लोग होते हैं, चलो उनका तो नाम आ जाता, कभी कभार लीक हो जाता, क्योंकि जो एक्ट्रेस कभी कुछ बन जाती हैं वो बोल देती हैं कि इसने मेरे साथ Casting Couch किया था। लेकिन वो जो छोटे एक्टर हैं, जो आराम नगर में घूम रहे हैं, जो वर्सोवा विलेज में रह रहे हैं, जो मड में रह रहे हैं, जो मलाड में रह रहे हैं, उनके साथ भी Casting Couch होता है, लेकिन वो कभी किसी से बोल नहीं पाती क्योंकि उनकी आवाज वहां तक नहीं पहुंच पाती जहां तक दुनिया उनको सुन सके। तो आप लोगों को एक चीज बहुत सोच समझ के करनी होगी कैसे आप लोगों को इस इंडस्ट्री में आना है, उसके बारे में भी मैं बात करूंगा। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं Bollywood के 10 सेलिब्रिटीज के बारे में जिन्होंने Casting Couch फेस किया। सबसे पहला नाम कंगना रनाउत। कंगना रनाउत ने खुल के बोला है कि मैंने Casting Couch फेस किया, जब मैं आई थी 16-17 साल की थी तो मेरे साथ भी Casting Couch हुआ है।
अगर अगर आप अगर आप बहुत सक्सेसफुल हीरोइन भी हैं तब भी अगर आपको फिल्म चाहिए तो आपको खुश करना पड़ेगा, या तो डायरेक्टर को या तो हीरो को।
आप जाके उनका इंटरव्यू देख सकते हैं, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके बाद है Ranveer Singh. Ranveer Singh भी एक इंटरव्यू में बोला है कि उन्होंने Casting Couch को फेस किया हुआ है।
I had many thoughts running through my head when he was propositioning me in his sleazy way. Uh, I thought, shit, I'll just storm out of here, or I'm gonna punch this guy in the face, or I'm gonna yell at him, or I'm, I was, I was appalled. But then I was like, okay, wait a minute.
Radhika Apte ने भी Casting Couch को फेस किया है, यहां तक कि और Ayushmann Khurrana ने भी बोला कि मैंने भी Casting Couch को फेस किया हुआ है।
It happened once, like there was a casting director, and he was like, I want to just uh, see your see your tool to you, you, you I'll cast you if you do that.
और जैसे एक्ट्रेस कल्कि कोचलिन, सुरवीन चावला, त्रिशा चोपड़ा, ये सब ने सब Casting Couch को फेस किया हुआ है। लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर आपको इस इंडस्ट्री के टॉप पर आना है तो आपको Casting Couch को फेस करना पड़ेगा। विदाउट Casting Couch भी आप इंडस्ट्री के टॉप पे पहुंच सकते हैं। और अगर आपको Bollywood इंडस्ट्री में काम करना है तो आप हमारा the struggler app download कर सकते हैं। वहां पर आपको डेली ऑडिशन अपडेट मिलेगी, वो भी जेन्युइन अनलिमिटेड ऑडिशन अपडेट रहेगी। और उसी में आपको बीच में द स्ट्रगलर फिल्म एकेडमी का कॉलम भी मिलेगा, जहां पर आपको camera acting for beginners course रहेगा, जिनको एक्टिंग सीखना है वो भी सीख सकते हैं। और क्रैक द ऑडिशन कोर्स रहेगा, जो भी क्रैक करने की टेक्निक सीख सकते हैं क्रैक द ऑडिशन कोर्स को देख के। लेकिन ये तो बात हो गई जिन्होंने Casting Couch को फेस किया। लेकिन अगर आप भी Bollywood इंडस्ट्री में काम करना चाहते हैं, TV Serial या वेब सीरीज में काम करना चाहते हैं, तो जेन्युइन Casting कैसे होती है मैं आपको बता रहा हूं। जेन्युइन Casting बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस होता है, बस आपको अपनी प्रोफाइल शेयर करनी है। मैं आपको एक एक स्टेप करके समझाऊंगा। आपको अपनी प्रोफाइल शेयर करनी है। आपकी अगर प्रोफाइल शॉर्टलिस्ट हो गई तो आपको Casting Director का कॉल आएगा। आप इस कैरेक्टर के लुक में फिट हो रहे हो, आपको अपना ऑडिशन देना रहेगा, या फिर आप ऑफिस आ जाइए, या मैं आपको स्क्रिप्ट व्हाट्सअप कर दे रहा हूं, आप घर से ही अपना ऑडिशन वीडियो बना के शेयर कर दीजिए। जैसे ही आप अपना वीडियो शेयर करें, दूसरा ऑडिशन आपका डायरेक्टर के साथ होगा। डायरेक्टर के भी सामने आपको एक दो ऑडिशन देना पड़ेगा। जैसे ही ऑडिशन हुआ, दो से तीन दिन में आपको कॉल आ जाएगा कि आप सेलेक्ट हो चुके इस मूवी या इस कैरेक्टर के लिए। ठीक है, सिंपल सा प्रोसेस होता है, इसके अलावा कोई कुछ नहीं करता है। और यहीं पे ही Casting Couch भी होता है। जैसे अगर आप किसी रोल के लिए हो, आपको सामने से Casting Director पूछ सकता है कॉम्प्रोमाइज करने के लिए, या फिर डायरेक्टर पूछ सकता है, तो आपको इसी चीज से बचना है। जैसे कि आपसे कोई पूछा, अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं करना चाहो तो नहीं कर सकते हो, साफ मना, कोई जबरदस्ती नहीं होती। सबसे बड़ी चीज लोग कहते हैं कि जबरदस्ती तो नहीं हो जाएगी, क्योंकि मेरे पास भी बहुत सारे ऐसे कमेंट आते हैं जो कि ज्यादातर लड़कियों के आते हैं कि सर हमारे साथ जबरदस्ती तो नहीं होगी। जबरदस्ती कोई नहीं करेगा, अगर आपकी इच्छा है तभी आपके साथ Casting Couch होगा। तो इस बात को आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा। Casting Couch से बचना कैसे रहेगा, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप Casting Couch के लिए हां भी बोल रहे हो तो ये जरूरी नहीं है कि आपको वो रोल मिल ही जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोग सोच समझ के रखिएगा, तभी आप लोग ऐसा कोई स्टेप उठाइएगा। मैं तो कहूंगा कि बिल्कुल ना उठाना। अगर आप कुछ बनना चाहते हो तो अपनी मेहनत से बनो, ऐसे गलत काम करके तो बिल्कुल ना बनो, ठीक है। अगर आपके अंदर टैलेंट है तो आप अपने आप उस मुकाम पे पहुंच जाओगे। भले Casting Couch करके पहुंच तो गए, लेकिन उस नाम को आप बना नहीं पाओगे क्योंकि आपके पास टैलेंट नहीं है। टैलेंट रहा तो 101% आप अपना झंडा जरूर गाड़ दोगे Bollywood इंडस्ट्री में। Casting Couch से बचना कैसे, अगर वो जानना चाहते हो तो मैं आपको विद्युत जामवाल की एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ।
कई फीमेल ने, कई एक्ट्रेसेस ने, मॉडल्स ने ये कंप्लेन की है कि उनको Casting Couch का सामना करना पड़ता है। कई मेल्स ने भी ऑफ द रिकॉर्ड ये बातचीत कही है कि उनको भी कई बार गलत ढंग से अप्रोच किया जाता है या फेवर किया जाता है। आपके साथ या आपके नोन में किसी ऐसे मेल के साथ हुआ है इंडस्ट्री में ऐसा?
सबके साथ होता है, सबके साथ होता है, हर जगह होता है, हर समय हो रहा होता है। बट किस तरह से आपकी किस्मत कैसी है उस पर भी डिपेंड करता है। How deep can somebody go into your head, that's what makes a difference. But uh, होता तो हर इंडस्ट्री में है सर, सिर्फ यहाँ पे फिल्म इंडस्ट्री में नहीं, हर हर इंडस्ट्री में होता है। या तो आप दोस्त ढूंढ लो जिनके साथ आप ये बात करके सुलझा सकते हो, मतलब अगर आपके साथ हो रहा है तो कोई ऐसा दोस्त हो जिससे बात कर करके मदद हो जाए, नहीं तो ऊपर वाला ध्यान दे देता है।
आई होप आपने देखा होगा ये वीडियो, पहले भी देखा होगा और आज भी देखने पे आपको ये समझ में आ रहा है कि कुछ नहीं करना है। अगर आपको कोई ऐसे लोग मिल रहे हैं तो आपको खुद बैक स्टेप ले लेना कि नहीं, मैं Casting Couch से काम नहीं करना चाहती हूँ, मुझे नहीं चाहिए। और मैं आपको बताऊं, मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो कि मेरे को बताएं कि यार भावेश ऐसा ऐसा होता है कि डायरेक्टर या फिर Casting Director कॉल करके कहता है कि कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, तो फिर हम मना कर देते हैं। तो वो छोटे-छोटे रोल करते हुए आज उस मुकाम पे धीरे-धीरे पहुंच रही हैं। वो भी मेरे साथ हैं, मेरे साथ भी ऐसा हुआ है। मैं भी अभी आपको अपनी बात शेयर करूंगा कि मेरे साथ क्या हुआ था। ये सब आपके ही हाथ में कि आपको बचना कैसे है। अगर आप हाँ बोलोगे तो आपके साथ Casting Couch होगा, ना बोलोगे तो नहीं होगा। और अगर आपके साथ भी कभी कोई Casting Couch का एक्सपीरियंस हुआ है तो कमेंट करके जरूर बताना। जैसे और लोग हैं वो उस कमेंट को देख लें और समझ सकते हैं कि ऐसा भी कुछ होगा तो उनको बचना कैसे है। अब मैं बात करता हूं अपने बारे में कि मेरे साथ ऐसा क्या हुआ था। जब मैं मुंबई गया था 2019 के एंड में, तो मेरे पास बहुत सारे Casting directors के नंबर थे, डायरेक्टर्स के नंबर थे, मतलब मिलते जा रहे थे दोस्तों के थ्रू। तो उन्हीं में से कोई ऐसा नंबर था, मुझे याद तो नहीं है नंबर, तो मैंने अपनी प्रोफाइल शेयर की। उन्होंने कहा कि प्रोफाइल तुम्हारी तो बहुत अच्छी है, आओ मिल के बात करते हैं। तो इतना तो मुझे पता था, इतना तो मुझे ज्ञान था कि अगर आपको कोई बुला रहा है मिलने के लिए तो वो आपको ऑफिस में बुलाएगा। तो उन्होंने मुझे अपने घर पे बुलाया। अब मैं थोड़ा सा डाउट में आया, मैं कहा घर पे कोई मुझे बुला रहा है, ऐसे जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। और वो भी मेरे ख्याल से इवनिंग का टाइम था, सात साढ़े सात आठ बज रहा था। फिर मैंने क्या किया, अपने एक दोस्त को लेके गया। मैं कहा भाई तुम भी चलो, मुझे अकेले समझ में नहीं आ रहा कि कुछ तो हो सकता है यहाँ पे। फिर मैं गया तो मुझे उनके जो हाव भाव थे उससे लग गया कि ये कुछ गलत करने की कोशिश में है। और साथ ही साथ उन्होंने मेरे से कान में बोला कि जब मैं तुम्हें अकेले बुलाया था तो तुम अपने दोस्त को लेके क्यों आए। तो मैं भी वहाँ थोड़ा जॉली नेचर में आके कहा, मैं कहा यहीं रहता है, मैं कहा चलो तुम्हें भी Casting Director सर से मिलवा देता हूँ, तुम्हारा भी काम बन जाएगा। तो उन्होंने कहा नहीं, जब मैं तुम्हें बुलाया तो तुम ही आओ। तो मुझे डाउट लग गया उनके जो टच वच किए थे, तो उसी हिसाब से पता चल गया था कि वो थोड़ा अलग मैटर में जा रहे हैं। तो फिर मैं वहां से कहा ठीक है सर मैं अभी जा रहा हूँ, कल आता हूँ, कल आपको बताऊँ। तो फिर उन्होंने मुझे 3-4 दिन मतलब फॉलो किया कि आ रहे हो आ रहे हो। तो फिर मैं रोज बहाना मारता हूँ कि नहीं मेरा आज ऑडिशन है, मैं आज शूट पे हूँ, ये हूँ वो हूँ, भले कुछ ना कर रहा हूँ। तो मैं ऐसा ऐसा बोल के उन्होंने समझ, वो समझ गए कि अब लड़का हाथ में नहीं आने वाला है, तो फिर वो छोड़ दिए। तो सब कुछ आपके ऊपर है, जैसा आप चाहोगे वैसा ही होगा। और अगर आपको इसी तरीके की और भी वीडियो चाहिए तो ज़रूर से ज़रूर इस वीडियो को लाइक करना है, जैसे मुझे भी मोटिवेशन मिले। तो मैं इस वीडियो का जो टारगेट रख रहा हूँ वो टेन के रख रहा हूँ कि टेन के अगर लाइक्स आ गए तो मेरे अंदर भी मोटिवेशन आएगी कि आप लोगों को इसी तरीके की और वीडियो देने की। तो ज़रूर इस वीडियो पे टेन के लाइक्स करिएगा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना, शेयर करना दोस्तों से, जैसे उनको भी ये बात पता चले कि Casting Couch कैसे होता है, आपको क्या करना है, सारी चीज़ आप लोगों को इस वीडियो के थ्रू पता चल गई होगी। और इसी तरीके की वीडियो आप लोगों को द स्ट्रगलर यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेगी, तो जरूर सब्सक्राइब करना इस चैनल को। मैं मिलता हूं आपको इसी तरीके के नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।